नमस्कार दोस्तों, मैं इंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल Tech and Target पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आप सभी के लिए काफ़ी बड़ा हायरिंग अपडेट लेकर आ चुका हूं और दोस्तों ये अपडेट आया है TCS कंपनी की तरफ से। तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं इसमें हर एक चीज़ डिस्कस करने वाला हूँ कि क्या टेस्ट पैटर्न रहने वाला है, क्या लास्ट डेट है, कैसे आपको इसमें अप्लाई करना है और बाकी सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स भी। तो मैं अब आप सभी को लेकर चलता हूँ अपनी लैपटॉप स्क्रीन पर और ये सभी चीज़ें डिस्कस करता हूँ। उससे पहले एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका हर एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है कि मैं आपके लिए ऐसे ही कंटेंट लाता रहूं। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों Tech and Target को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों हम, हाँ, दोस्तों मैं आपको अपनी लैपटॉप स्क्रीन पर लेकर आ चुका हूं और दोस्तों TCS की हायरिंग स्टार्ट हो चुकी है, जिसकी एंड डेट होने वाली है दोस्तों twenty second of July 2022। Test date की बात करता हूं तो दोस्तों fifteenth of August 2022 and दोस्तों इंटरव्यू डेट अनाउंस हो जाएंगी। अब ये है क्या दोस्तों, ये TCS की फ्री हायरिंग होने वाली है, TCS NQT फ्री होने वाला है, जो कि हर साल होता है फ्रेशर्स बैच के लिए। तो दोस्तों 2023 बैच के लिए आ चुका है। It is time to make the big move of your career with TCS national qualifier test, that is TCS NQT. TCS NQT follows an integrated test pattern for both Ninja as well as digital freshers hiring at TCS. Candidate need to appear for a single test. दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल टेस्ट के लिए अपीयर करना है and based on their performance they will be qualify for either ninja role और डिजिटल रोल। एक बात और बता देता हूं दोस्तों, अब आपका TCS में सिलेक्शन हो सकता है विदाउट कोडिंग। हाँ दोस्तों, मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा। विदाउट कोडिंग भी दोस्तों आप TCS में सेलेक्ट हो सकते हो फॉर द निंजा रोल। बात करते हैं दोस्तों, it is time to show your mettle, craft the future of the world, impact a million lives and build an enriching career. TCS NQT is exclusively open for students graduating in the year 2023. दोस्तों ये जो फ्री हायरिंग है ना, ये सिर्फ और सिर्फ 2023 बैच के लिए। अगर आप 2022 के हो, 21 के हो, 20 के हो, 19 के हो, तो दोस्तों आप हमारे चैनल पर जरूर जाइएगा और हमने TCS का एक अपडेट ऑलरेडी बहुत सारे अपडेट अपने चैनल पर शेयर कर रखे हैं, तो आप उनको भी फॉलो कर सकते हो। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो TCS NQT last date twenty fifth June वाला अपडेट आप देख सकते हो। तो दोस्तों यहां मैं आपको ले आता हूं। तो दोस्तों ये जो students graduating in the year 2023 with the following academic degrees, bachelor of technology, अगर आपने बीटेक कर रखी है, बीई कर रखी है, एमटेक कर रखी है, master of engineering, master of computer applications, master of science दोस्तों कर रखी है, तो आप इसके लिए एलिजिबल होने वाले हो। साथ ही साथ दोस्तों ये सारी ब्रांचेस एलिजिबल हैं, ऐसा नहीं है सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर साइंस या फिर आईटी डिग्रीज एलिजिबल होंगी। अगर दोस्तों आप केमिकल के हो, मैकेनिकल के हो, दोस्तों आप सभी भी एलिजिबल होने वाले हो। दोस्तों ये तो एप्लीकेशन प्रोसेस है जिसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, उससे पहले टेस्ट की एलिजिबिलिटी देख लेते हैं जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं एक बार दिखा देता हूं दोस्तों। परसेंटेज क्राइटेरिया की बात करते हैं तो दोस्तों student should have minimum aggregate marks including all subjects in And in all semester or of 60% or 60 GPA in each of class 10th, 12th, diploma, graduation, post graduation. Suppose कीजिए दोस्तों आप बीटेक कर रहे हो तो दोस्तों आपकी 10th में भी 60%, 12th में भी 60% एज वेल एज दोस्तों बीटेक में ओवरऑल जो आपकी सीजीपीए होती है दोस्तों सेमेस्टर वाइज नहीं प्रॉपर आपकी सीजीपीए जो दोस्तों होती है वो ओवरऑल जो एग्रीगेट होता है वो दोस्तों एटलीस्ट 60 परसेंट होना चाहिए। हाईएस्ट क्वालिफिकेशंस की बात करते हैं तो दोस्तों TCS NQT is exclusively open for the students 2023 students के लिए ओपन हुआ है। BE BTech BE BTech MTech ME MCA students के लिए ओपन है। बैकलॉग्स की बात करते हैं तो दोस्तों the student should not have more than one backlog तो दोस्तों आपकी एक से ज्यादा बैकलॉग नहीं होनी चाहिए। गैप की बात करते हैं तो दोस्तों it is mandatory to declare gap in education if any overall academic gap should not exceed 24 months 24 months का मतलब है दोस्तों दो साल से ज्यादा का आपका एकेडमिक गैप होना नहीं चाहिए। वर्क एक्सपीरियंस की बात करते हैं तो दोस्तों students with prior work experience of up to two years are eligible to apply. दोस्तों यहाँ तो इन्होंने टू इयर्स दे रखा है बट दोस्तों ऊपर सिर्फ और सिर्फ 2023 है, तो अभी तो सिर्फ 2023 इसके लिए अप्लाई कीजिएगा। अगर हायरिंग जैसे ही 2021, 2022, 2020 बैच के लिए आती है तो उसके लिए भी मैं जरूर अपडेट दूंगा। टेस्ट फीचर्स एंड पैटर्न्स की बात करते हैं तो दोस्तों अब जो टेस्ट हो गया है ना वो इंटीग्रेटेड टेस्ट पैटर्न हो गया है जो कि दो पार्ट में डिवाइड होता है। पार्ट ए है और पार्ट बी है। पार्ट ए होता है फाउंडेशन सक्सेस, फाउंडेशन सेक्शन। अगर आप इसको क्लियर करते हो दोस्तों तो आप निंजा रोल के लिए क्वालिफाई हो जाओगे। हाँ दोस्तों, आप निंजा इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई हो जाओगे। अगर आप पार्ट बी को भी क्वालिफाई कर लेते हो जिसमें दोस्तों एडवांस कोडिंग भी आने वाली है, तो दोस्तों आप डिजिटल के इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई होगे। अगर मैं दोस्तों फाउंडेशन सक्सेस की बात करता हूं तो दोस्तों इसमें numerical ability, verbal ability, reasoning ability आती है, जो कि मैं समझता हूं इतना डिफिकल्ट नहीं होता प्रिपेयर करना। वेयर एज अगर मैं एडवांस सेक्शन की बात करता हूं तो दोस्तों इसमें एडवांस क्वांटिटेटिव आएगी, एडवांस रीजनिंग आएगी, as well as advance coding आएगी। और कोडिंग एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब भी आप कोई भी सिलेक्शन प्रोसेस के लिए अप्लाई कर रहे हो। TCS NQT preparation via TCS launch pad, तो दोस्तों कुछ रिसोर्सेज हैं जो कि आप यहां से एक्सेस कर सकते हो। बाकी दोस्तों कुछ फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस रहते हैं आप सभी के, वो भी मैं दिखा देता हूं। Which year of passing is been considered for TCS campus hiring process through TCS NQT। तो दोस्तों इन्होंने साफ-साफ मेंशन कर रखा है सिर्फ और सिर्फ TCS के लिए अभी 2023 बैच एलिजिबल होने वाला है। लास्ट डेट है दोस्तों ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई, काफी ज्यादा टाइम है, बट मैं बोलूंगा जितना जल्दी रजिस्टर कर सकते हो कर लो, क्योंकि उसके बाद अच्छे से प्रिपरेशन भी कर लो, क्योंकि मास लेवल पर हायरिंग होगी, बल्क लेवल पर हायरिंग होगी और इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको और कहीं नहीं मिलेगी।
When is the test schedule? Test कब है दोस्तों? फिफ्टींथ ऑफ अगस्त को आपका टेस्ट होगा, तो उसके लिए भी प्रिपेयर रहिएगा। What is the integrated test pattern? The integrated test pattern of TCS NQT allows student the opportunity to participate in one single test and and based on their performance they would either be shortlisted for a ninja और अ डिजिटल इंटरव्यू। तो मेक श्योर आप इसके लिए जरूर अप्लाई करिएगा। अप्लाई का पूरा प्रोसीजर इन्होंने यहाँ मेंशन कर रखा है। अगर इसके अलावा भी आपको कुछ और चाहिए कि लेटेस्ट मीन्स आपको लेटेस्ट टेस्ट पैटर्न चाहिए कि कैसे अप्लाई करना है, कुछ भी डिटेल चाहिए तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे telegram channel को भी जरूर ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि वहां हम लेटेस्ट अपडेट्स बहुत सारी चीजें शेयर करते रहते हैं। तो मेक श्योर आप इसमें जरूर अप्लाई करिएगा। बाकी जैसे ही आप रजिस्टर टुडे पर क्लिक करोगे आप ये वाले टैब पर आ जाओगे। इसके बाद भी काफी सारी चीजें हैं जो कि यहाँ इन्होंने स्टेप बाय स्टेप मेंशन कर रखी है। तो मेक श्योर दोस्तों आप इसमें जरूर अप्लाई करिएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं जल्दी मिलता हूँ अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।